हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ lining वाली kameez cutting और स्टिचिंग दोनों एक ही वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। तो ये सीखने समझने के लिए इस वीडियो के एंड तक जरूर देखिए और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले मैं आपको lining वाली कमीज़ का समझा देता हूँ। देखिए होता क्या है कि इसके अंदर kameez cutting होती है बिल्कुल जैसे हम नॉर्मल कमीज़ को कटिंग करते हैं। आप मेरी कोई भी वीडियो देख के नॉर्मल kameez cutting करना सीख सकते हैं, यानी कि जो अस्तर कटिंग आप करेंगे बिल्कुल नॉर्मल कमीज़ की तरह कटिंग कर लें। सिर्फ फ़र्क कितना होता है आपको मैं बता देता हूँ। इसकी जो लेंथ है वो है थर्टी फाइव इंच, ठीक है। अब देखिए मैंने इसको कैसे कटिंग करा है, नीचे से हमने नापा और देखिए थर्टी फाइव पे ही हमने इसे कटिंग कर लिया, यानी कि हमें एक्स्ट्रा में कुछ कटिंग नहीं करना होता। अस्तर को जितनी लेंथ है उतना ही कटिंग करना होता है, सिर्फ आपको इतना चेंज करना है लंबाई में, बाकी बिल्कुल मेथड सेम है, सेम कटिंग होगा। तो मैंने यहाँ पे पूरा अस्तर कटिंग करा हुआ है जिससे वीडियो लेंथ ज़्यादा बड़ी ना हो और आप आराम से जल्दी वीडियो देख के सीख सकें। अब देखिए ये है हमारे पास कपड़ा, मैंने इसे पहले से प्रेस कर लिया और इसकी जो लेंथ है थर्टी फाइव है और मैं इसको यहाँ से नापता हूँ और देखिए इस तरीके से, तो ये थर्टी फाइव हमारी है और साढ़े अड़तीस इंच की लंबाई है। तो इसको हमें बनाना है तो किस तरीके से हम इसको बनाएंगे, तो दोस्तों देखिए इसका अर्ज भी काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं इसका अर्ज भी काफ़ी बढ़िया है। दिखा देता हूँ मैं नाप के आपको, इसका फोर्टी थ्री के आसपास अर्ज है और साइज़ इसका कम है। तो इसके अंदर आप किसी भी तरीके से कटिंग कर सकते हो, लेकिन जो मेरा सबसे अच्छा तरीका है वो मैं करता हूँ कि डबल में मिलाने के बाद ना इसको सेंटर में से इस तरीके से कैंची से कट कर लो। ये सबसे बढ़िया तरीका होता है, जिससे कि फूल अगर ऊपर जाते हों तो आपके फूल ऊपर ही जाएंगे, बाजू में भी ऊपर नीचे नहीं होंगे। तो देखिए मैं कटिंग करके आपको दिखाता हूँ। अब आपको यहाँ पे उल्टी तरफ से आप समझ नहीं पाओगे, इसलिए मैं सीधा पल्ला कटिंग करके दिखाऊंगा, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखना। अब सीधे पल्ले में हमें फूल देखना है, तो दोस्तों फूल जो है ना इसमें इस तरफ जा रहे हैं, ठीक है, और हमें कटिंग करना है इस तरीके से, फूल हमें ऊपर की तरफ लेने इधर। तो हमें क्या करना होगा, हमें इसका घेरे के बराबर इसे नाप के कटिंग करना है। तो मान लीजिए यहाँ पे इसका घेरा जो है वो है बीस इंच, ठीक है, दो इंच एक्स्ट्रा लेके बारह हो गया, साढ़े बारह पे निशान लगाएंगे क्योंकि यहाँ की किनारी हमें हटानी है। हम ढाई इंच एक्स्ट्रा लेके साढ़े बारह पे निशान लगा लिया, साढ़े बारह का निशान हमें यहाँ पर भी लगाना है और सिंपल इसको इसी तरीके से पकड़ के इसको ऐसे करना होगा, ठीक है। ऐसे करने के बाद थोड़ा हाथ लगा लें और पहले प्रेस किनारे पे रखें, क्योंकि अगर ज़्यादा गर्म प्रेस है तो किनारे वाला हिस्सा जलेगा, मेन हिस्सा आपका नहीं जलेगा, ठीक है, वो साइड में निकल जाता है। तो प्रेस कभी भी आपको डायरेक्ट नहीं रखनी। अब इसे मैं प्रेस करके क्रीज बना लेता हूँ। ये देखिए इस तरीके से क्रीज बनाना है और देखिए यहाँ पे जो हल्की फुल्की झोल है ये सब आपकी इसी में ख़त्म हो जाएगी। तो ये देखिए हमने यहाँ पे प्रेस लगा ली, क्रीज बना ली। अब हम अपना फ्रंट वाला हिस्सा लेंगे, तो ये हमारा फ्रंट वाला हिस्सा हो गया। इसको हम ऊपर से बिल्कुल बराबर से इस तरीके से ऐसे रखना है हमें मिलाकर, ठीक है। और मिलाने के बाद इसको इक्वल ऐसे मिलाते हुए लेके आना है नीचे की तरफ और इसको इस तरीके से कर देना है। आप देख सकते हैं बिल्कुल दोस्तों इसी तरीके से आपको करना होगा। अब करने के बाद यहाँ पर हमें करना है कटिंग इसको। तो कटिंग के लिए हम ऊपर से बिल्कुल बराबर कटिंग करेंगे, देखिए ऐसे, इधर से भी बिल्कुल बराबर कटिंग करेंगे और इसको भी कटिंग करके इसको भी बिल्कुल नीचे तक बराबर कटिंग करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसे कटिंग कर दिया, इसको हटा देते हैं। लंबाई थी दोस्तों 35 इंच कमीज की, तो हम इसे ऐसे नापेंगे। 35 है तो अब यहाँ पर हम इस तरीके से आधा इंच एक्स्ट्रा निशान लगा लेंगे और सेव फट सीधे फुट्टे से, सेव फट्टी नहीं, सीधे फुट्टे से ऐसे निशान लगा लेंगे। ये आपका तुरपाई का फोल्ड हो गया। उसके बाद नीचे से आप जितना फोल्ड के लिए कपड़ा छोड़ना चाहते हो इस तरीके से इसे कटिंग कर लो और यहाँ पे एक कट लगा लो, ठीक है। अब दोस्तों इसकी जब मैं आपको स्टिचिंग दिखाऊंगा तो बहुत आसानी से आपको इसका जमाने का तरीका भी मैं दिखाऊंगा। तो जिस तरीके से मैंने ये कटिंग करा है इसी तरीके से आपको बैक पल्ला भी कटिंग करना है, लेकिन उसे कटिंग करने से पहले मैं आपको इसमें पहले बाजू निकालने का तरीका बता देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए अब आपने ये निकाल लिया, अब इसके अंदर आप देखो कि ये जो फूल है, ठीक है, ये आपके सब ऊपर की तरफ जा रहे हैं और आपकी जो बाजू है वो है अस्तर वाली, क्योंकि इसके अंदर ब्रॉकेट में अस्तर ज़रूर लगता है। तो आप इसको ऐसे करके नाप लीजिए। अगर आपकी दोनों बाजू एक में निकल जाती है तो सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप बाजू को भी पहले से पहले इसमें निकाल लीजिए। बाजू के लिए आप जितना आपकी बाजू है, जैसे ये अस्तर है मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको हम टोटल नाप लेते हैं। ये आ रहा है आपका साढ़े आठ, तो नौ इंच का मैं निशान लगा लेता हूँ ऐसे, यहाँ भी नौ इंच का निशान लगा लेते हैं और इसको ऐसे पकड़ के इस तरीके से इसको हम ऐसे करेंगे और हल्के हल्के लगाएंगे इस पर प्रेस। ये देखिए दोस्तों प्रेस हमने लगा ली। अब हमें क्या करना है ना, इसे मिला के कटिंग नहीं करना क्योंकि हमें दोनों फूल ना ऊपर की तरफ चाहिए, ठीक है। अब बाजू हमारी आगे की तरफ ये मोरी है, हाथ यहाँ पर आएगा तो ये फूल ऑटोमेटिक ऊपर जाएंगे। तो इसको हमें क्या करना है, इस तरीके से ऐसे रखेंगे और रखने के बाद इसको यहाँ पे कटिंग करेंगे और नीचे से हल्का सा एक पैर एक्स्ट्रा ले लें। ये नहीं कि आपको बिल्कुल फिक्स लेना है, एक्स्ट्रा लेके इधर से भी आपको एक्स्ट्रा ले लेना है। इससे क्या होता है, हल्का उन्नीस बीस है तो आप इसे सेट कर सकते हैं। अब ये बाजू कट गई। अब ये वाला जो हिस्सा है इसको दूसरे वाले हिस्से पे ऐसे रखें, ठीक है। ये देखिए बिल्कुल इक्वल आ रही है एक बराबर, और इसको भी हम यहाँ पर बिल्कुल सेम कपड़े के बराबर कटिंग कर लेंगे। ये आपकी कतरन है, इसको आप अलग हटा दें। तो दोस्तों देखें आप, एक ही पल्ले में से आपका फ्रंट वाला हिस्सा और बाजू निकल जाती है बहुत आराम से। अब दोस्तों जो बैक वाला पल्ला कटिंग करना है तो बैक पल्ले के लिए जो हमारा दूसरा कपड़ा है इसको वैसे ही फूल देख के सेम बिछाएं और सेम कटिंग कर लें जैसे आपने फ्रंट वाला हिस्सा कटिंग करा था। उसके बाद हम चलते हैं मशीन पर, आपको ये बनाने का तरीका सिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ जो बैक हमने कटिंग करा था ये हमारा बैक है, इसको हम अभी अलग कर देते हैं, ठीक है। अभी आपको बैक अलग करके दिखा दिया। यहाँ पे हमारी ये बाजू, अब बाजू का मैं एक अस्तर लेता हूँ और आपको पहले बाजू जोड़ने का तरीका बता दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पर ये निशान आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर एक निशान और लगा लेना जिससे आपको सीधा उल्टा अस्तर का पता रहे। अब मैं इसमें से एक अस्तर ले रहा हूँ निशान वाला और यहाँ से एक कपड़ा ले लेता हूँ, ठीक है। और आपको एक अस्तर यहाँ पे जमा के मैं दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे किस तरीके से जमाया जाएगा। सबसे पहले आप इसको ऐसे ओपन कर लें और शायद आपको नज़र ना आता हो, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो चीज़ है ना, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रीज बनी हुई है आपकी ये, ठीक है। यहाँ पे ऐसे रखना है आपको और जो अस्तर की क्रीज है सिलाई बड़ी करके आपको इसके ऊपर ऐसे रखना है और यहाँ पे सिलाई लगानी है, कच्ची सिलाई से अस्तर को जमाना है। तो देखिए मैं यहाँ पर अस्तर को कमीज़ के अस्तर से मिला के बिल्कुल सेंटर में इस तरीके से इस पर सिलाई लगाऊंगा। ये बहुत अच्छा तरीका है बड़ी बाजू को अस्तर जमाने का। और इसके सेंटर में ही आप इसको इस तरीके से मिला के देखिए ऐसे सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे आपका जो है अस्तर सेंटर कच्चा हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे सेंटर कच्चा हो गया आपका। अब इसको आपको ऐसे घुमाना है, यहाँ धागे को कटिंग कर लें। अब ये वाला जो हिस्सा है जो बॉटम की तरफ मतलब मोहरी की साइड है, यहाँ पे हम पक्का करेंगे इस तरीके इस तरीके से इसको। ये कच्चा ही करना है आपको, ठीक है, चाहे आप पक्की सिलाई से करें या बड़ी सिलाई से। तो इस तरीके से आपको यहाँ सिलाई लगानी है। और मैं आपको राय दूँ छोटी सिलाई से अगर ज़्यादा करेंगे तो ज़्यादा बढ़िया फिनिशिंग में ये बनता है। अब यहाँ पर हम इसे इस तरीके से उतार देंगे। अब दोस्तों आपको देखना सबसे पहले क्या करना है। सबसे पहले हमें यहाँ पर कच्ची सिलाई लगा देनी है जहाँ पे हम तुरपाई करेंगे। ये अपनी बाजू की मोरी को आपको ऐसे फोल्ड करना है कट से और ऐसे सिलाई लगानी है, ठीक है। देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे कच्ची सिलाई होकर तुरपाई हो जाएगी। अब जब ये सिलाई लग जाएगी, सिलाई को मैं बारीक करके दोस्तों अस्तर जोड़ता हूँ क्योंकि इससे ना बहुत अच्छी फिनिशिंग में अस्तर जुड़ जाता है। अब देखिए अब मैं यहाँ पर इसको सिलाई लगाऊंगा। छोटी सिलाई मैंने कर ली। अब देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगानी होगी और इस तरीके से आपको यहाँ पर जमाते हुए नीचे की तरफ आना है और इसको हाथ से ऐसे सेट करते जाएं, वो कच्चा भी है आपका, तो बहुत आराम से आप इसको फिनिशिंग कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से आपको ये करना है। ये देखिए ऐसे हाथ लगाएं और इसको ऐसे ही फोल्ड ऐसे ही करते हुए कच्चा कर देंगे पूरा। देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे कर देना है और फिर ऐसे घुमा के दोस्तों यहाँ पे भी अस्तर को ऐसे सेट करते हुए सिलाई लगानी है। अगर बड़ी सिलाई होती है ना दोस्तों उसमें फिनिशिंग नहीं आती, इसलिए छोटी सिलाई से ही साइड की सिलाई को आप जोड़ेंगे तो बहुत अच्छी फिनिशिंग में आपका ये जुड़ जाएगा। और उसके बाद ये जितना भी आपका फालतू कपड़ा है आप इसे इस तरीके से कटिंग कर लेंगे जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ। तो कपड़े को आप हमेशा थोड़ा एक्स्ट्रा ही रखें क्योंकि अस्तर आपका फिक्स होता है और कपड़ा जो होता है ना, कपड़ा हम एक्स्ट्रा रखते हैं ताकि सिलाई लगाते वक्त थोड़ी उन्नीस बीस अगर हो जाए तो हम उसे अच्छी तरीके से कवर कर सकें। अब यहाँ पर हम इसे जो भी फालतू कपड़ा इसे कटिंग कर लेंगे। देखिए मैं कटिंग कर रहा हूँ यहाँ पर।
और यहाँ कटिंग करने के बाद बाजू आपकी ये एक तैयार हो चुकी है। इसी तरीके से बस सीधे उल्टे आपको अस्तर का ध्यान रखना है और इसी तरीके से दूसरी बाजू को भी आप बना लेंगे। और दोस्तों दूसरी बाजू हम बनाते रहेंगे, उससे पहले आपको एक अस्तर फ्रंट का भी जोड़ के दिखा देता हूँ, क्योंकि बैक अस्तर भी सेम जुड़ेगा। तो देखिए फ्रंट वाला हिस्सा है ये। अब सबसे पहले क्या करना होगा, अस्तर को हमें लेना है। अस्तर लेने के बाद ये जो निशान लगे हुए हैं ना दोस्तों, देखिए हमने यहाँ पर ये निशान लगा लिए थे। हमारे पे गरारी होती है जिससे हम निशान पे गरारी चलाते हैं तो दूसरी तरफ हमारे निशान उठ जाते हैं। तो हम इस निशान पे देखिए इस तरीके से निशान लगा लेते हैं, जिससे फिटिंग की सिलाई देने में आसानी होगी हमें। और जो कमर का निशान है वहाँ पे एक निशान ऐसे लगा लें, आपको याद रहेगा कि यहाँ पे कमर का निशान है, ठीक है। एक निशान आपका हमारा यहाँ पर आएगा और इस तरीके से दोस्तों हमारा ये पूरा का पूरा निशान लग चुका है। अब सबसे पहले जो हम अस्तर में नीचे कट देते हैं, हमें ऐसे ओपन करना है अस्तर, और कट की तरफ उल्टी तरफ से आपको कट वाले हिस्से पे ऐसे फोल्ड कर देना और सिलाई लगानी है। वो कट कैसा होता है दोस्तों, कट इस तरीके का होगा, ठीक है, एक इंच के आसपास ऐसा कट होगा। तो हमें अस्तर पे बिल्कुल ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे लगानी है सिलाई। ये पक्की सिलाई लगेगी आपकी। और यहाँ पर इसे उतार दो। उसके बाद दोस्तों इसे कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब इसको सिलाई को बड़ी कर लेंगे। और सबसे पहले जो फ्रंट वाला हिस्सा है, ठीक है, हम मैंने कटिंग में आपको दिखाया था कि मैंने यहाँ पे कट लगाए थे लंबाई के, ठीक है। यहाँ पे देखिए निशान देख सकते हैं आप तुरपाई के फोल्ड का, और मैंने यहाँ पे कट लगाया था। अब इस कट पे हमें ऐसे फोल्ड पकड़ना है, आप दूसरी तरफ से भी ऐसे पकड़ सकते हो, ठीक है। ऐसे हमने पकड़ लिया और इसको चाहे तो प्रेस लगा लो या इस तरीके से कर लो, तो निशान उठ जाता है, जिसे फोल्ड करने में आसानी रहती है। अब हमें तुरपाई का फोल्ड पहले कच्चा करना पड़ेगा। अस्तर जमाने से पहले हम इसको ऐसे करके दोस्तों सिलाई लगाएंगे और इसको इसी तरीके से एक बराबर फोल्ड करते हुए यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे, देखिए। और दोस्तों जब फोल्ड हम करके सिलाई लगाएंगे तो देखिए इक्वल और बढ़िया और बेहतर तरीके से ये हमारा इस तरीके से दोस्तों कच्चा हो जाता है। जो भी फालतू कपड़ा निकलेगा उससे हम छांट देंगे। इस तरीके से हमें धागे वगैरह छांटने हैं। अब दोस्तों इसमें बिल्कुल वही सेम चीज़ है, इसे हमें ऐसे ओपन करना है। और इसमें भी दोस्तों क्रीज बनी हुई है, शायद आपको ना दिखती हो, इसमें आप देखिए क्रीज है ये। हमें यहाँ पे क्या करना है, जो निशान वाला है हिस्सा, देखिए मैं आपको यहाँ पे अस्तर ओपन करके दिखाता हूँ। ये अस्तर में ये निशान आप देख सकते हो, ये उल्टी साइड है, तो हमें निशान वाला हिस्सा ऐसे रखना है और अस्तर इसके सेंटर में रखना है। यहाँ पे लगानी कच्ची सिलाई। अब दोस्तों सिंपल है, यहाँ पे आपको कपड़े और अस्तर की सेंटर क्रीज को मिलाना है ऐसे, और यहाँ पे कच्ची सिलाई लगानी है। और ये दोस्तों सिलाई कहाँ तक कच्ची सिलाई लगानी ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए इसको पहले आप इस तरीके से मिला मिला के, क्योंकि अस्तर जो है आपका हल्का है तो मैं इजी आराम से ये देख पा रहा हूँ कि कहाँ पे हमारी क्रीज आ रही है कपड़े की। तो आप भी जब जमाएंगे तो आपको पता चल जाएगा, वीडियो में शायद आपको ना दिखता हूँ।
और ये जो कच्ची सिलाई आपको लगानी है, ये आपको लगानी है हिप के निशान तक। हिप से नीचे आपको कच्ची सिलाई नहीं लगानी, क्योंकि मैं अस्तर जमाने का जो तरीका बता रहा हूँ ना, वो सबसे बढ़िया तरीका बताने वाला हूँ, जिससे आपको कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी। अब देखिए यहाँ पे हम धागे को कटिंग कर लेते हैं। धागा कटिंग करने के बाद हम करेंगे छोटी सिलाई, ठीक है। बड़ी सिलाई से कच्चा कर लिया, अब छोटी सिलाई करके सबसे पहली जो सिलाई होगी हमारी, वो सिलाई हमारी होगी ये वाले ऊपर की तीरे की साइड की। हम यहाँ पर इस तरीके से सिलाई लगा के इस अस्तर को जमाएंगे। देखिए ऐसे सेट करके यहाँ पे हमने इसको जमा लिया। और यहाँ पे जो भी फालतू कपड़ा है हम इसे इस तरीके से कटिंग कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से हमने इसे कटिंग कर लिया। अब दोस्तों देखिए ये वाला जो हिस्सा है इस साइड में हमें ऐसे करना होगा। और अक्सर क्या होता है, ये जो भी कपड़ा होता है ना, देखिए इसको हमें ना अस्तर को इतना रखना है, अस्तर को बिल्कुल मिलाना नहीं, हल्का एक सूत कपड़ा ऊपर रहे आपका। और यहाँ पे अस्तर पे सिलाई लगाएंगे। और अब जो मैं अस्तर जमाऊंगा, देखिए हाफ में कच्चा है ये, तो इतने हिस्से में हमें ऐसे हाथ रख के आराम से सिलाई लगानी है। तो जो भी कपड़ा आपका निकलेगा थोड़ा बहुत वो आपका हिप तक निकलेगा, देखिए ऐसे करते हुए। और अगर क्या पता बिल्कुल फिक्स आ जाए, जैसे मेरा ये फिक्स आ रहा है, ज़रूरी नहीं कि कपड़ा निकले, अगर निकलेगा तो आपको हिप तक कपड़ा निकालना है। आप देख सकते हैं यहाँ तक आपका लग चुका। और यहाँ पर हिप के पास जब आप आएंगे इस निशान के बाद, अब दोस्तों यहाँ तक हमारा कच्चा था, अब इसके बाद आपको ऐसे पकड़ना है इसको और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है, यानी यहाँ से बिल्कुल आपको मिला के लगाना है हिप के नीचे से। और इस तरीके से अस्तर को आपको जमाना है। ये आपने अस्तर जमा लिया, इसको यहाँ उतार दें। ये अस्तर जमाने का सबसे अच्छा तरीका है। हिप के ऊपर जो भी, क्योंकि हिप के नीचे हमने बराबर सिलाई लगाई थी, हिप के ऊपर जो भी हल्का फुल्का कपड़ा, चाहे एक सूत का हो चाहे जैसा भी हो, आपको कैंची की मदद से दोस्तों ये छांटना पड़ेगा फिनिशिंग के लिए। उसके बाद अब आप सबसे पहले इस साइड वाली आर्म होल पे सिलाई लगाएंगे और अस्तर को यहाँ पे जमाएंगे। देखिए जैसे मैं सिलाई लगा रहा हूँ, सेम आपको यहाँ पे सिलाई लगानी है और यहाँ पर इसको उतार देना है। ये हो गया। और अब जो इसके बाद मैं आपको पॉइंट बताऊंगा, वो पॉइंट आप बहुत ध्यान रखना, क्योंकि दोस्तों अक्सर लोग वहाँ पे गलती कर देते हैं। तो देखिए मैं पहले इसे धागा कटिंग कर लेता हूँ। अब देखिए ये आपका पूरा एक साइड का, वन साइड का पूरा कवर हो चुका है फ्रंट का अस्तर, ठीक है। बैक में भी अस्तर सेम जमाया जाता है। यहाँ पे आप नापेंगे अस्तर का जो कट होता है ना, तो हमें यहाँ से नापना है, ये कितना आ रहा है दोस्तों, ये दो इंच आ रहा है। तो हमें इस साइड में दो इंच ऐसे रखना है और यहाँ पर निशान लगाऊंगा मैं इस तरीके से, पीले चौक से निशान लगाया मैंने दो इंच में। अब दोस्तों इसको ऐसे घुमाना है और यहाँ से अस्तर बिल्कुल बराबर जाएगा हिप तक। तो हम यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करते हैं और इस पर अस्तर ऐसे मिला के। अब देखिए दोस्तों क्या होगा कि यहाँ का अस्तर और यहाँ का अस्तर बिल्कुल बराबर होगा, ऊंचा नीचा नहीं पड़ेगा चाक किसी का भी। चाहे कभी-कभी होता है ना किसी का बैक पल्ला और फ्रंट पल्ले में पट्टी होती है, तो इस तरीके से कभी भी चाक छोटा बड़ा नहीं होगा। ये बहुत अच्छी टिप है। और इसको हम हिप तक ऐसे ही मिलाते हुए सिलाई लगाएंगे।
देखिए जैसे हिप का निशान है यहाँ तक हम सिलाई लगाएंगे बिल्कुल फिक्स। और हिप के निशान के बाद जो हमारी सेंटर वाली सिलाई है वहाँ से हाथ से हमें अस्तर ऐसे करना है और इस पर सिलाई लगानी है। कभी-कभी ऐसा होता है अस्तर बाहर की तरफ निकलता है, तो अगर आपका कपड़ा कम है, जैसे आपको पता है कि कटिंग कर रहा है और कपड़ा कम है, अस्तर बाहर वहाँ पे निकल सकता है। लेकिन अगर आपको पता है कि कपड़ा सही था तो कपड़ा अस्तर ज़्यादा ही बाहर निकल रहा है, तो आप अस्तर को इसी तरीके से बराबर से सेट कर लेंगे। क्योंकि ऐसा होता है ना, कभी-कभी अस्तर का कोई हिस्सा आड़ापन होता है हल्का सा, तो वो ज़्यादा बाहर निकलता है, तो हम उसे काटना नहीं है, हमें उसे उसी में एडजस्ट करना है। इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है। इस चीज़ की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है। अब देखिए यहाँ से सिलाई लगाते हुए आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद सेम दोस्तों चाहे उतार लो आप, नहीं तो आप यहीं से ही इसके आर्म होल पे भी सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। ये देखिए जैसे मैं लगा रहा हूँ, सेम आपको यहाँ पे सिलाई लगानी है और यहाँ पे ला के उतार देनी है। उतारने के बाद दोस्तों वैसे ही सेम मार्जिन को कटिंग कर लेंगे। आप देख सकते हैं आपके फ्रंट का अस्तर यहाँ पे जुड़ चुका है। तो दोस्तों जैसे मैंने फ्रंट में अस्तर जोड़ने का तरीका बताया है, सेम आप बैक पल्ले को भी इसी तरीके से जोड़ लेंगे। बस बैक पल्ले का पहले से पहले ये नहीं मोड़ना और बाजू को भी सेम मोड़ लेंगे। तो चलिए हम उसको मोड़ने के बाद आपको आगे की वीडियो बताते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो मैंने जिस तरीके से फ्रंट जमाया था और बाजू को बनाया था, वैसे मैंने बैक पल्ले को भी जमा लिया और बाजू को भी तैयार कर लिया। उसके बाद हमने यहाँ पर देखिए अपने नेक को रखा है और नेक रखने के बाद हमने यहाँ पर एक सिलाई लगा ली इस तरीके से। अब दूसरी तरफ से आपको ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे और इस तरीके से फोल्ड करते हुए आप देख सकते हैं हल्का कपड़ा है अस्तर का, और इस तरीके से आपको यहाँ सिलाई लगानी है, अस्तर को ऐसे फोल्ड करते जाना है, ठीक है। इस तरीके से फोल्ड करते जाना, बुकरम के बराबर से कपड़े को लेते हुए आप यहाँ पे सिलाई इस तरीके से लगा लें और यहाँ पे लाने के बाद आप इसको ऐसे करके फिर यहाँ पे सिलाई लगा लें और सेम सिलाई आप ऊपर तक लगा देंगे और फालतू कपड़ा जितना भी है वो कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने गला बना लिया और बराबर करके यहाँ पे नाखून लगा के इसको क्रीज बना ली और यहाँ से हमने कट कर लिया। अब हमें अपना फ्रंट वाला हिस्सा लेना है क्योंकि ये फ्रंट का गला है। फ्रंट गला लेने के बाद अब यहाँ पे देखिए हमें इसको एक बराबर करना है और सेंटर में कट लगा लेना है जैसे हमने गले में कट लगाया है, और इसको ऐसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसको हम गले को भी ओपन करेंगे और इसके सेंटर में कमीज़ के सेंटर से गले का सेंटर रख के सिलाई लगानी है और कमीज़ का जो अस्तर है क्रीज वाला गले की क्रीज से मिला के सिलाई लगानी है। और इसकी क्रीज के लिए आप जो सिलाई लगाई थी उस सिलाई पे भी ए, मतलब जो है आप, क्योंकि सिलाई जो है अस्तर पे जमी है तो मेन हमारा अस्तर होता है, तो हम सिलाई पे ही सेंटर बना के यहाँ पे गले को जमाएंगे। जमाने के बाद दोस्तों यहाँ पर धागे को कर लेंगे हम कटिंग और उसके बाद जो ये हमारा कट है गले की ब्रॉडनेस का, इसके बराबर ऐसे रखेंगे गला, यहाँ हम लगाएंगे सिलाई इस तरीके से देखिए, ठीक है। आराम से रखने के बाद अब इसको एक बराबर ऐसे सेट करना है, सिलाई लगानी है और बिल्कुल दोस्तों इक्वल जैसे ऐसे गला आपका घूमेगा ऐसे आपको यहाँ पे सिलाई लगानी होगी।
फिर इसको ऐसे घुमा के दोस्तों देखिए आप यहाँ पे निकल रहा है ना, कई लोग गड़बड़ कर देते हैं, तो आपको यहाँ पे थोड़ी सिलाई लगानी होगी हल्की सी। फिर उसके बाद इसको इस वाले हिस्से को ऐसे खींचना है, ऐसे खींच के इक्वल करना है कट के बराबर, गले के ब्रॉड का जो कट है उसको। फिर उसको एक बार सेट करने के बाद ऐसे हाथ रखेंगे, फिर दोस्तों इस सिलाई को भी सेम इसी तरीके से लगा लेंगे। तो ये देखिए गला सिलाई लगाने के बाद हमने एक पैर का पूरा गला कटिंग कर लिया और गोलाई में हमने इस तरीके से कट लगा लिए हैं, ठीक है। यहाँ भी हमने कट लगा लिया। इससे क्या होगा दोस्तों, गले को हमें ऐसे पलटेंगे अंदर की तरफ और अब इसके ऊपर किनारे पे हम लगाएंगे सिलाई। इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है और इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए दोस्तों इस पर हम सिलाई लगा लेंगे, देखिए इस तरीके से। और इस वाले हिस्से को भी ऐसे फोल्ड करके इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। अब जैसे हमने हाफ में सिलाई लगाई है, सेम इधर वाले हिस्से को भी इसी तरीके से फोल्ड करते हुए पूरी सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे नेक जो है तैयार हो चुका है फ्रंट वाला। अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो भी आपका साइज़ हो उसको ज़रूर नाप लें, ठीक है। मैंने नाप लिया है और जहाँ जहाँ मेरे को लग रहा है कि कमी पेशी है मैंने उसको सेट कर लिया। जैसे कि मेरे यहाँ पे आर्म होल में हल्का सा साइज़ बढ़ रहा था, मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया। अब मैं सिलाई लगाते हुए इसको कवर कर लूँगा और हल्का सा निशान मेरा दोस्तों हिप में फ़र्क है, मैंने यहाँ पर भी निशान लगा लिया। अब जैसे हमने ये गला बनाया है वैसे हमें बैक में बनाना है, जो कि हम ऑलरेडी बना चुके हैं, आपको दिखा देते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने गला बनाया था, लेकिन गले को हमने ऐसे करके हमने सिलाई नहीं लगाई, हमने गले को ऐसे रख के बुकरम के ऊपर सिलाई लगाई है, क्योंकि हम यहाँ पर ऐसे सिलाई ना लगा के हम इसमें कच्चा करेंगे। और फ्रंट के गले में नोक थी इसलिए हमने ऊपर सिलाई लगाई है, क्योंकि हम उसमें इस तरीके से सिलाई नहीं लगा सकते हैं। अब हमें जोड़नी कंधी, तो कंधी जोड़ने के लिए देखिए इस गले को हमें ऐसे करना है और इसके ऊपर रखना है हमें फ्रंट वाला गला, ठीक है। इसके देखिए कंधी के बराबर और इतना फ़र्क होना चाहिए। और यहाँ पर इसको इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। और याद रखें जो भी मैं कटिंग सिखाता हूँ, मेरी कटिंग में मैं हमेशा बाजू की तरफ आधा इंच और गले की तरफ मैं पौना इंच का फ़र्क देता हूँ। देखिए पौना इंच है, हम इतना दबाव देंगे, यहाँ पर मैं निशान लगा देता हूँ। अगर मैं इतना दबाव ना दूँ तो मेरा कंधी हल्की उठने की शिकायत आती है, तो ये चीज़ मैं करता हूँ हमेशा। और अपने गले को भी हम पौना इंच एक्स्ट्रा कटिंग करते हैं। अब इसको फिर ऐसे फोल्ड कर लें और यहाँ पर लगाएँ सिलाई और इसको ऐसे उतार दें, ठीक है। फिर यहाँ पर दोबारा सिलाई लगाएंगे, इसे करेंगे पक्का और यहाँ पर पक्का करके उतार देंगे। और इसको हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे इक्वल और यहाँ धागे भी कटिंग कर लेंगे। सेम दोस्तों हम ये वाली कंधी को भी जोड़ लेंगे, उसके बाद हम ओवरलॉक करेंगे कंधी को। अब देखिए दोस्तों हम ओवरलॉक कर चुके हैं कंधी जोड़ने के बाद। अब इसको हम इस तरीके से खींचेंगे, दूसरी तरफ से भी हम खींचेंगे। तो देखिए खींचने के बाद कंधी हमारी इस तरीके से फिनिशिंग में बैठ जाती है। अब हमें क्या करना होगा, उल्टी साइड से इसको हमें ऐसे सेट करना है और यहाँ करनी है कच्ची सिलाई। यहाँ पे गले में तुरपाई होगी, सिलाई हमें कच्ची करनी है, ये सिलाई बाद में खुल जाएगी। देखिए इस तरीके से हमें कच्चा करना है और धागे को हम हैंड टू हैंड कटिंग करते रहेंगे, जो भी एक्स्ट्रा धागे होंगे। और इसको इस तरीके से सेट करते हुए दोस्तों कच्ची सिलाई करें गले में, ये देखिए ऐसे।
ये देखिए इस तरीके से करते हुए आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों इसको उठा के कटिंग कर लेंगे। अब दोस्तों जब ये कटिंग हो जाएगी तो इसको एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि ये वाला मुड्ढे को ऐसे पकड़ना है, ठीक है, दूसरे मुड्ढे को भी ऐसे पकड़ेंगे और इसको ऐसे पकड़ने के बाद इसको हम इस तरीके से ओपन करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमारा ये साइज़ आ जाता है, ठीक है। अब हम यहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मेरा साइज़ जो बढ़ गया है मैं उस पर ही कवर करता हुआ सिलाई लगाऊंगा। तो देखिए ये नापने के बाद अब हल्का कट से ज़्यादा है इधर आर्मोल, तो मैं इस पर सिलाई लगाऊंगा और अब नीचे वाले हिस्से पे बिल्कुल इक्वल मिला के ही सिलाई लगाऊंगा निशान पर। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद इसको हम ऐसे लेंगे और इसको लाने के बाद जब हमारी कमर आती है, हमें दोस्तों यहाँ पे गुलाई देनी है, तो हम इसको इस तरीके से गुलाई दे देंगे, ठीक है। और इसको इस तरीके से गुलाई देने के बाद अब हमारा हिप तक आ रहा है, तो हिप के पास भी देखिए हमने हल्का सा दबाव लेना है थोड़ा सा, तो हम इसको लाने के बाद हल्का सा यहाँ पे दबाव लेके पक्का करेंगे और इसको ऊपर लेके जाएंगे और यहाँ पर इस तरीके से एक्स्ट्रा सिलाई लगा देंगे। एक्स्ट्रा सिलाई लगाने का इसको ऐसे घुमा के दोस्तों यहाँ पर हम इसे कटिंग कर लेंगे फालतू धागे को। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारी सिलाई इस तरीके से लग चुकी है, एक्स्ट्रा सिलाई लग चुकी है हमारी। अब हमें इसको एक बार में ऐसे पकड़ना है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि बैक पल्ला पहले से पहले फोल्ड नहीं करना। अब इसको हम इस तरीके से करने के बाद ना देखिए यहाँ पे फ्रेश, इधर वाले हिस्से को भी हमें रखना है फ्रेश, ठीक है। रखने के बाद अब यहाँ पे हम लगा लेंगे निशान, क्योंकि दोस्तों यहाँ का तुरपाई का फोल्ड हमें बाद में करना होता है, तो हम यहाँ निशान लगा लेंगे, इसलिए हम लंबाई नापते हैं। फिर इसको हम दोस्तों ऐसे घुमाएंगे और घुमाने के बाद अब दोस्तों जो फिटिंग की सिलाई लगाएंगे वो लगाएंगे नीचे की तरफ से। तो देखिए हमें यहाँ पर सबसे पहले जो निशान होगा इसको इस तरीके से ऊपर से मिला लें, या कट से आप नीचे से भी मिला सकते हो, जो हिप का कट होता है। इसको हमें इस तरीके से मिलाने के बाद अब दोस्तों हम इसको ऐसे करेंगे और यहाँ पर भी हमें उतना ही दबाव लेना पड़ेगा जैसे कि हमने फिटिंग में चेक करा था। और यहाँ पे पक्का करके सेम वही प्रोसेस है कि इस निशान पे सिलाई लगा लो, फिर ऊपर की तरफ से लाने के बाद यहाँ पे उतारने के बाद दोस्तों हम इसमें चकोटी लगाना बताएंगे। तो फिटिंग की सिलाई बिल्कुल सेम लगेगी, फ़र्क इतना है कि इसे हम नीचे से लगाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद बिल्कुल वैसे सेम हमने घेरे पे भी निशान चाक का नापने के बाद लगा लिया। अब हमें यहाँ पे लगानी चखोटी, तो इसके लिए हमने कपड़ा लिया है, किनारी वाली साइड से हम मोड़ेंगे नहीं, इसको हम इतना रखेंगे, आधा इंच के आसपास हमें चौड़ा रख के यहाँ पे सिलाई लगानी है और इसको इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगा लेनी है। दोस्तों ये लगाने से जो है हमारे चाक होते हैं वो फटते नहीं हैं, तो हमें ये लगानी होती है और इसको हम कहते हैं चकोटी। अब देखिए निशान वाला हिस्सा है, आप देख सकते हैं जो ओपन वाली साइड होगी, ओपन वाली साइड में आपको ऐसे करके नाखून लगाना है एक, वो बिल्कुल किनारे से, याद रखें बिल्कुल किनारे से हमें, क्योंकि किनारे से चाक फट जाते हैं। आप देखिए इस तरीके से ये आपका किनारा है, तो हमें इसको ऐसे रखना होगा और रखने के बाद हम लगाएंगे इस पर सिलाई। और ये जो है आपको बिल्कुल किनारे पे लानी है सिलाई के।
लाने के बाद इसको ऐसे घुमा लेंगे और इसके बिल्कुल सिलाई जो हम फिटिंग की सिलाई लगाते हैं ना, उसके जड़ में आपको ऐसे मारते हुए सिलाई इसको यहाँ ला के उतार दें। और ये मैं आपको अभी लगाने के बाद दिखा भी दूंगा पास से, क्योंकि ये आपको दिखेगा नहीं, थोड़ा डार्क है ग्रीन कलर का कपड़ा। इसको फिर दूसरी तरफ से भी हमें ऐसे करना है और यहाँ थोड़ी सिलाई लगानी है चकोटी में। फिर इस कपड़े को ये जैसे कभी कभी ऐसा हो जाता है तो हमें उंगली से ऐसे कर देना है और यहाँ सिलाई लगाएंगे। और यहाँ भी दोस्तों सेम प्रोसेस होगा। इसको ऐसे करने के बाद ना यहाँ पे इसको खींचना है, ऐसे कपड़े को ऐसे खींचना है और इसकी फिटिंग वाली जड़ में सिलाई लगानी है। फिर इसको ऐसे घुमा के इधर भी हमें पक्की सिलाई लगा के उतार देना है। अब यहाँ पे मैं कट कर लेता हूँ। दोस्तों ये चक चकोटी लग चुकी है जो कि आपकी इस तरीके से होती है। देखिए फिटिंग है ये। अभी आपका यहाँ से सूट नहीं फटेगा और मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। दोस्तों ये देखिए फिटिंग की सिलाई की जड़ में हमें सिलाई लगानी होती है तो यहाँ से हमारा सूट बिल्कुल भी नहीं जाएगा। अब दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से चकोटी लगा लेंगे, फिर हम आपको घेरा मोड़ने का तरीका बताते हैं। अब देखिए दोस्तों चकोटी लगाने का हमें निशान वाले हिस्से पर दोनों को ऐसे पकड़ना है, देख सकते हैं आप। पकड़ने के बाद इसको हम इस तरीके से कर लें या प्रेस लगा लें। फिर इसको हम उतना ही फोल्ड करेंगे जितने हमने फ्रंट वाले हिस्से में फोल्ड करा है, जिससे कि इक्वल लगे घेरा, उतना ही चौड़ा फोल्ड करना है। और यहाँ लगे लगेगी कच्ची सिलाई जो कि बाद में खुल जाएगी। इसको हम इसी तरीके से फोल्ड करते हुए आगे की तरफ आएंगे और यहाँ पर अब हम जब लगेगा कि हाँ हम इसको एक बार में फोल्ड कर सकते हैं तो वहाँ पर इसे एक बार में फोल्ड कर लें और इसको इस तरीके से पकड़ लें, ठीक है। और हम सिलाई लगाएंगे तो ये देखिए बहुत आराम से हमारा घेरा फोल्ड हो चुका। अब फोल्ड होने के बाद दोस्तों घेरा आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ कि किस तरीके से आप अपने इसको मोड़ेंगे चाक को। तो देखिए यहाँ पर हम एक चीज़ का ध्यान आपको ये रखना है कि ज़्यादातर हम जितना हिप के पास मार्जिन होता है नीचे भी हम उतना ही मार्जिन देते हैं। जैसे यहाँ पे डेढ़ है तो हम नीचे भी इस तरीके से इंची टेप से नाप के डेढ़ इंच का निशान लगा लेंगे और इधर भी निशान लगा लेंगे। अब इसे फोल्ड करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम इसको अस्तर वाले को याद रखना कि अस्तर ऊपर ना चढ़े, अस्तर को हमें ऐसे करके बिल्कुल सेट करना बढ़िया से, ठीक है। और फिर इसको ऐसे फोल्ड करेंगे बिल्कुल निशान के बराबर जो हमारा फोल्ड का निशान है। फिर इसको एक बार और फोल्ड करेंगे और फिर यहाँ पर दोस्तों कच्ची सिलाई डालेंगे। थोड़ी सिलाई लगाने का जब अस्तर दब जाएगा तो फालतू धागे को हम कटिंग करके अब देखिए दोस्तों इसको ऐसे पकड़ेंगे, ऑटोमेटिक हमारा ये इतना चाक फोल्ड होगा तो हमें अंदाज़ा हो जाता है। फिर हम इसको ऐसे रख रखे ऐसे कपड़ा फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगा देते हैं। ये अलग अलग तरीके से मैं सिखाता रहता हूँ कि किस तरीके से आपको फोल्ड करना है। और फिर यहाँ पर लाने के बाद इसको दोबारा ऐसे फोल्ड करें और फिर इस पर कच्ची सिलाई कर दें। फिर इसको ऐसे घुमाएंगे दोस्तों और यहाँ वाला जो हिस्सा होगा इसको हमें ऐसे ही एक बराबर इक्वल लेना है, यानी डेढ़ इंच यहाँ पर है तो यहाँ पर भी डेढ़ इंच ऐसे रखना है। ये नहीं कि यहाँ पर इतना ज़्यादा रखो क्योंकि आपका चाक सही से नहीं मुड़ेगा। फिर इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर हमें फोल्ड करना है, फिर यहाँ कच्ची सिलाई लगानी है और फिर इसको ऐसे घुमा लेना है। दूसरी तरफ भी हमें एक अंदाज़ा हो जाता है काम करते करते कि कितना हमें फोल्ड करना है, तो हम इसको इस तरीके से करके फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। और इसको फिर नीचे की साइड में आप देखिए जब आपका बिल्कुल अस्तर बिल्कुल ओके होगा तो नीचे के निशान पे हम इसको ऐसे मिलाएंगे चाक को, फिर इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे। तो आप देखेंगे बड़ी ही फिनिशिंग के साथ ही हमारा चाक फोल्ड हो चुका है। और यहाँ पे हम कच्ची सिलाई डाल के इस चाक को बना लेंगे।
तो आप देखेंगे कि हमारा यहाँ का जो चाक है बिल्कुल दोस्तों इक्वल आ चुका है और हमें इस तरीके से नापना होता है कि छोटा या बड़ा तो नहीं पड़ रहा। अगर ऐसा होता है तो हमें ये लेंथ बराबर करनी होगी। फिर हम इससे घेरे को भी नापेंगे, ठीक है। नापने के बाद घेरे को इस साइड में जो भी हल्के फुल्के धागे होते हैं इसे हम कटिंग कर लेते हैं पहले। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी सेम आप चौक का निशान लगा लें और उसी तरीके से सेम प्रोसेस से आप इसे चाक को फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारी बाजू जो है इस तरीके से बना दी थी हमने दूसरी सेम। अब इसमें से एक बाजू आपको पूरी तैयार करके लगाना बताऊंगा, दूसरी बाजू को आपको सेम बनाना है। तो हम इसे ऐसे पहले फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद आप इसे इक्वल ऐसे रख लें, देखिए जैसे मैंने रखा है ये। अब यहाँ रखने के बाद आप कच्चा नहीं खोलना, आपको कच्चा आप खोलेंगे बिल्कुल एंड में बाजू चढ़ाने के बाद। अब दोस्तों देखिए बाजू में उल्टी साइड से जो ये हिस्सा कटा हुआ आपको दिखेगा, तो यहाँ पर आपको निशान लगा रहा हूँ मैं। फ्रंट गले में जब आप मशीन पे होंगे तो सीधे हाथ की तरफ में जो हिस्सा होगा जहाँ पे ऊपर कटा हुआ हिस्सा है, तो ये इस हाथ की बाजू होगी इस तरीके से। तो ये आपके बाजू की पहचान है। फिर उसके बाद दूसरी बाजू ऑटोमेटिक आपको पता चल जाएगी। इसके बाद आपको देखिए करना क्या है, यहाँ पे फ्रंट वाले हिस्से को ऐसे मिलाना है और मिलाने के बाद ना यहाँ पे देखिए हमेशा फ्रंट वाली साइड में चाहे आधा इंच या पौना इंच आपका फ्रंट में ही इस तरीके से कट लगेगा। ये कट लगाने के बाद आपको ना ये नापना मुड्ढा इसका, ठीक है, कि मुड्ढा बिल्कुल ओके आ रहा है या नहीं। तो हम यहाँ पर इसको देखिए ऐसे पकड़ के ऐसे नापेंगे और आप देखिए बिल्कुल ओके आ रहा है मुड्ढा हमारा, ठीक है। तो हमें बाजू को बिल्कुल भी कम नहीं करेंगे। अब हम यहाँ पर अपनी बाजू को जोड़ेंगे। तो हम इसको ऐसे करके बाजू का नाप जितना भी था हमारा, जैसे कि हमारी बाजू का नाप था दस, तो हम इसे ऐसे करके पाँच नापेंगे, दस का हाफ, और इसको यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों इसी निशान पर हम नीचे तक सिलाई लगाएंगे और कट हमारा बिल्कुल ओके था, तो हमें इस तरीके से इस कट को हम दबा देंगे, पक्का करके यहाँ पर उतार लेंगे इसको। सेम हमें एक एक्स्ट्रा सिलाई लगानी होगी आधा इंच के आसपास और इसको हम कट से नीचे मिला देंगे। सिलाई लाते हुए इस नीचे कट पे हमें मिलाना है। ये हमने यहाँ पे दोस्तों मिला दिया। अब देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, इस तरह में इसको ऐसे सेट करके ना यहाँ पे लगेगा कट। ये बाजू का सेंटर हो गया और थोड़ा बहुत जो भी कटिंग करनी है आप पहले से पहले इसको छांट लेंगे इस तरीके से, जिससे कि ओवरलॉक करने में आपको आसानी हो। तो देखिए मैं यहाँ पर इसे कटिंग कर लेता हूँ, फालतू धागे को भी हम कटिंग कर लेंगे। और उसके बाद एक आपको पट्टी लेनी है, मैंने यहाँ पे अस्तर की पट्टी ली है, टीचर लगाने में आसानी रहेगी। इसको ऐसे फोल्ड करके ऊपर का हिस्सा किनारे का है तो इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। सिलाई लगाने के बाद इसको कैसे लगाया जाएगा आपको बाजू चढ़ाते हुए पता चल जाएगा। अब हम इस बाजू को करेंगे सीधा, ठीक है। सीधा करने के बाद बाजू का जो कट है वो नीचे की तरफ चला जाता है। इस चीज़ का एक ये भी पहचान है कि अगर सीधी बाजू है तो भी आप बाजू पहचान पाएँ तो इसका कट नीचे चले जाएगा। अब हमें क्या करना है, बाजू चढ़ाने के लिए जो मैंने निशान लगाया था और जो कट लगाया था, ये देखिए कट है, तो हम बाजू को ऐसे पकड़ना है बैक वाले पल्ले से। इस आर्मोल में आपको इस अंगूठे उंगली की मदद से ऐसे निकाल लेना है। इस कट पे बाजू का अपना ये जोड़ रखना है और इसको अंदर की तरफ कर देना है। और अंदर की तरफ करने के बाद इसको इस तरीके से पकड़ लेंगे, ठीक है। इक्वल हो गया ये आपका। अब यहाँ पे हमें बिल्कुल एक बराबर से हल्की सी थोड़ी सिलाई लगानी है और इसको ऐसे घुमा लेना है। घुमाने के बाद दोस्तों करना क्या होगा, इसको इक्वल पहले करेंगे हम। देखिए जैसे एक बराबर हो गया। अब इस हिस्से को आपको फोल्ड करना है और याद रखें ये हमेशा जो हिस्सा फोल्ड होगा वो आपका बैक साइड में फोल्ड होता है। और उसके बाद हम इस पर सिलाई लगाएंगे एक पैर की। थोड़ी सिलाई लगाने के बाद हमें अपने कमीज़ का मुड्ढा और बाजू के मुड्ढे का सेंटर इस तरीके से कंधी का, देखिए कमीज़ की कंधी और बाजू का जो सेंटर में कट लगाया था इसको हमें इक्वल ऐसे पकड़ना है और उसके बाद इसको ऐसे पकड़ कर ऐसे सेट कर देना एक बराबर, फिर लगानी सिलाई, ठीक है। फिर इसको ऐसे घुमाएंगे, फिर कट के बराबर रख के फिर दोस्तों सिलाई लगाएंगे। ऐसे करते करते आपको सिलाई लगाते हुए जब आप यहाँ पर आ जाएंगे तो यहाँ पर आने का इस कंधी को हमें ऐसे फोल्ड करना है, वरना कंधी में खिंचाव बनेगा, तो हमें ऐसे फोल्ड करना है और थोड़ी सिलाई लगानी है। और ये फोल्ड आपको मैं दिखा दूंगा अभी कि किस तरीके से फोल्ड करा है मैंने, जिससे आपकी फिनिशिंग आएगी बाजू में। अब उसके बाद थोड़ी सिलाई और लगाएं। इतनी सिलाई लगाने के बाद जहाँ से बाजू स्टार्ट करी थी उधर से ही आपको पकड़ना है और इसको इस तरीके से मिला लेना है, ठीक है। और फिर दोबारा इस पर सिलाई लगाएं। ये बाजू चढ़ाने का सबसे आसान तरीका है और मैं इसी तरीके से ही बाजू चढ़ाता हूँ। देखिए अब यहाँ पर आने के बाद इस मार्जिन को भी बैक साइड में जिस तरफ में आपने कमीज़ का फोल्ड करा था बाजू के भी इसको इधर ही फोल्ड करके सिलाई लगानी है। अब ये जहाँ से स्टार्ट करा था हमने वहाँ पे बाजू को सिलाई लगा ली। अब जो एक सिलाई हम लगाएंगे इसमें हम बाजू की मजबूती प्लस जो थोड़ी बहुत सिलाई टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है इसको सीधा करेंगे। तो ये देखिए हम बाजू पे सिलाई लगा रहे हैं और जैसे ही हम यहाँ पे आएंगे कंधी के पास तो हमने जो ये पट्टी बनाई थी इसको हम ऐसे रखेंगे बुकरम के बराबर से, और इसको ऐसे रखने के बाद यहाँ पर हम कर लेंगे इसको कटिंग, इसको हटा देंगे और यहाँ पे लगाएंगे दोस्तों सिलाई। उस सिलाई में ये अटैच हो जाएगी और इसको इसी तरीके से सिलाई लगाते हुए जहाँ से स्टार्ट करा था वहाँ उतार दें, धागा कटिंग कर लेंगे। अब देखिए दोस्तों जो हमने मोड़ा था आपको मैं दिखा देता हूँ, हमने इस तरीके से मोड़ा था जिससे कंधी फ्री रहती है। अब ये फ्री रहने से क्या है कि कंधी में खिंचाव नहीं होगा सीधी तरफ। अगर आप इसे मिला के लगा दोगे तो कंधी में एक ऐसा खिंचाव आता है कि दूसरी तरफ से देखेंगे तो आप ऐसा झोल पड़ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे मोड़ लिया करें। और फिर जो लास्ट काम होता है वो ये होता है कि आप इसको ऐसे करके सीधी तरफ से बाजू का कोना पकड़ें और इसको ऐसे जायज़ा कर लें कि कहीं पे झोल या कहीं पे कोई कपड़ा एक्स्ट्रा तो नहीं दब गया। जब देखेंगे कि हाँ बिल्कुल ओके है तो आप दूसरी बाजू को भी इसी तरीके से चढ़ा दें। और दोस्तों यहाँ पे हमारी कमीज़ कंप्लीट हो जाएगी। फिर मैं आपको इसका व्यू दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये मैं अभी बना चुका हूँ और इसमें कोई तुरपाई नहीं करवाई है, ठीक है। यहाँ से हमने कच्चा बाजू का और यहाँ सेंटर में सारे कच्चे खोल दिए हैं और इसके बाद आपकी लुक इस तरीके की दिखेगी। और आपको मैं दिखा देता हूँ, देखिए ये अभी इस पर कोई प्रेस या कोई तुरपाई नहीं हुई है, लेकिन आप अगर फिनिशिंग में बनाते हैं तो इस तरीके से बनेगी। अब देखिए जो मैं अस्तर लगाता हूँ ये अस्तर आपका इस तरीके का होता है, ठीक है। इसको हम एक्सपोर्ट अस्तर कहते हैं, ये बहुत कम जगह पर मिलता है। और इस तरीके से आपका यहाँ पर देखिए ये कमीज़ की लुक, तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से जो है बना सकते हैं अस्तर वाली कोई भी कमीज़ हमारी इस वीडियो को देख के। और अगर आप हमारे तरीके से कटिंग करेंगे तो अस्तर जमाना भी आप सीख जाओगे। बहुत ही ईजी है कि किस तरीके से आप अस्तर जमाएंगे, आपको मैंने स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर पूरा का पूरा समझाया है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.